है है अब गूड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब आसा करते अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ तो आप सब अच्छे रहिए सोचते रहिए मस्त रहिए तो आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है मेरे कीचन और विलॉग में फ्रेंड तो देखिए धर मेरे कृष्ण नह में ननास्ता मैं आखा एनके नास्ता बना लिया और मक्षन मिस्रीन भूग लगा दिया आज मैरे इसमें कानहा भूग लगा को हब यहाचों को देखें तो देखें को मैंने चील के इस तरीके से हल्का क्सी दिया है मैं तो देखें मैं इधर गाजर को में difference कर लीया है तो बहुत ही अच्छा बनाता है गाजर का हलुए और जादा मैं नहीं बनाती थोड़ा थोड़ा बनाती हूं एक दिन चोड़के एक दिन ताजा ताजा बनाती हूं तब खाने भी अच्छा लगता है तो इधर देखिए मैंने यहां पर केवल डूत डाल के बनाएंगे बिना खोए का गाजर का हलुआ तो बहुत ही अच्छा बनता है बहुत ही तेश्टी बनता है तो यहां मैंने 200 ग्राम लंसम चीनी डाल है फ्रेंड और इस तरीके से मैं बना रही हूं गाजर का हलुआ तो आप सब देखिएगा और खायेगा गाजर का मौसम है इस समय तो गाजर फाइदा भी करता है बच्छों को इधर देखिए ठंडी का मौसम है और यहां पर तपता जल गया है जैसे गावाओं में कोड़ा कहते हैं तो वही जल गया है यहां पर लोग जला के रोज बैठते हैं और पिल्ला देखिए इंसान को भी ठंडी लगती धर जानुवर को भी ठंडी लग रही है यह भी इंसान है तो देखिए कि अच्छे से ताप रहा बैठके और इधर मैंने आगी जल आई है तो यहां प और अच्छा भी लगता है जीसे कि विट्भाइब बात्चीत होती रहती है और आगे तापते रहते हैं तो ठनडी बहुत है फ्रेंड आप सब बचा के रहिएगा आगे जला के तापते रहिएगा और अच्छी-चीजह गर्म गर्म बना के खाते रहिएगा तो मुझे तो आगी बहुत अच्छी लगती है बलगे कपड़ा खूब गंदे हो जाते हैं काली हो जाते हैं लेकिन आगी तापना नहीं भूलते हैं हम लोग तो आगी तापना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है इस तरीके से जलाते हैं आगी तो वीडियो कैसी लगी फ्र झाल झाल